नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज हम 23 और 24 जून 2021 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का डिस्कशन करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के हमारे पहले टॉपिक के साथ। तो हमारा जो पहला टॉपिक है वो है कि बाजार विनियामक भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी ने अपने चार सदस्यीय टेक ओवर पैनल का एक गठन किया है। यह पैनल उन आवेदकों को देखता है जो अनिवार्य ओपन ऑफर से छूट जाते हैं। एक अधिग्रहणकर्ता को अल्पांश शेयरधारकों को देने की आवश्यकता होती है। सेबी ने डेलॉइट इंडिया के एमडी और सीईओ एन वेंकटराम को इस टेक ओवर पैनल के नए अध्यक्ष के रूप में, नए सदस्य के रूप में नियुक्त किया है। और सेबी ने सबसे पहले 2007 में बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ बैंक ऑफ बड़ौदा के पूर्व चेयरमैन कन्नन की अध्यक्षता में इस टेक ओवर पैनल का गठन किया था। यानी कि इस टेक ओवर पैनल का जो गठन किया था वो 2007 में बैंक ऑफ बड़ौदा के पूर्व चेयरमैन कन्नन की अध्यक्षता में किया गया था। और इसके जो वर्तमान अध्यक्ष हैं वो न्यायमूर्ति एन के सोढ़ी हैं और कर्नाटक और केरल के उच्च न्यायालयों के पूर्व मुख्य न्यायाधीश रहे हैं ये एन के सोढ़ी और प्रतिभूति अपीलीय न्यायाधिकरण के पूर्व पीठासीन अधिकारी भी रहे हैं। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड की स्थापना 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को हुई। इसका मुख्यालय मुंबई में है और इसके कार्यकारी अजय त्यागी हैं। ठीक है, तो ये हमारा पहला टॉपिक कंप्लीट होता है। अब हम आगे बढ़ते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक की ओर। हमारा जो आज का नेक्स्ट टॉपिक है वो है एफडीआई के बारे में। तो व्यापार विकास संघ, व्यापार विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन UN conference on trade and development UNCTAD द्वारा विश्व निवेश रिपोर्ट 2021 के अनुसार भारत 2021 में दुनिया में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट एफडीआई का पांचवा सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता देश रहा है भारत। 2021 में भारत का विदेशी एफडीआई निवेश जो रहा है वो रहा है 64 बिलियन अमेरिकी डॉलर, जो 2019 में 51 बिलियन अमेरिकी डॉलर था और जो कि इस बार 727% बढ़ गया है। और इस बढ़ोतरी के कारण ये फिफ्टी बिल फिफ्टी वन बिलियन अमेरिकी डॉलर से बढ़कर 64 बिलियन अमेरिकी डॉलर पर पहुंच गया है। अमेरिका का जो यदि एफडीआई देखें तो वो 40% की गिरावट आई है और एक सौ छप्पन बिलियन अमेरिकी डॉलर रहा है। चीन का 149 मिलियन अमेरिकी डॉलर रहा है, जो अमेरिका के बाद दूसरे नंबर पर आता है। जबकि ओवरऑल जो वैश्विक एफडीआई है वो 25% गिरा है पूरा वर्ल्ड का और उसमें वन पॉइंट उसमें वन ट्रिलियन पर आ गया है वो 1.5 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर से। ठीक है, तो हमारा सेकंड टॉपिक कंप्लीट होता है एफडीआई के बारे में। अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की ओर, जो कि है।
भारतीय अमेरिकी रसायनज्ञ सुमिता मित्रा को गैर यूरोपीय पेटेंट कार्यालय देश श्रेणी में यूरोपीय आविष्कारक पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है सुमिता मित्रा को। वह मजबूत और अधिक सौंदर्यपूर्ण रूप से मनभावन फिलिंग का उत्पादन करने के लिए दंत सामग्री में सफलतापूर्वक नैनो तकनीक को एकीकृत करने वाली पहली व्यक्ति है सुमिता मित्रा। और ये जो पुरस्कार हैं वो यूरोप के सबसे प्रतिष्ठित नवाचार पुरस्कारों में से एक पुरस्कार है। और उसके बाहर के जो यूरोप के और उसके बाहर के उत्कृष्ट आविष्कारकों को पहचानने के लिए यूरोपीय पेटेंट कार्यालय यानी कि ईपीओ द्वारा प्रतिवर्ष प्रस्तुत किया जाता है, ठीक है। तो इस बार मिला है सुमिता मित्रा को। हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है बिहार के बारे में, बिहार की दो नई योजनाओं के बारे में। बिहार के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना और मुख्यमंत्री महिला उद्यमी योजना के नाम से दो महत्वाकांक्षी योजनाएं शुरू की हैं, जिनके तहत युवा और महिलाओं के बीच उद्यमिता को बढ़ावा दिया जाएगा। और योजनाओं का वादा 2021 के एक चुनाव में किया गया था, बिहार चुनाव में, जिन्हें अब पूरा किया जा रहा है। योजनाओं के अंतर्गत 10 लाख रुपए का एक ऋण मिलेगा, जिसमें 5 लाख रुपए अनुदान के तौर पर, जबकि 5 लाख रुपए ऋण के रूप में आएंगे, जो 84 किस्तों में वापस किए जाएंगे। एक पोर्टल भी इसके लिए उन्होंने लॉन्च किया, जिस पर सभी युवा और महिलाएं सरकार से ऋण प्राप्त करने के लिए अपना पंजीकरण करा सकते हैं। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं और यहाँ के जो राज्यपाल हैं वो है फागू चौहान। तो हमारा टॉपिक कंप्लीट होता है बिहार के दो नई योजनाओं के बारे में। अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे अगले टॉपिक की ओर, जो कि है विश्व मानवतावादी दिवस, वर्ल्ड ह्यूमनिस्टिक डे, जो हर साल जून संक्रांति पर दुनिया भर में मनाया जाता है, जो आमतौर पर 21 जून को पड़ता है। विश्व मानवतावादी दिवस, इस दिन का उद्देश्य मानवता के बारे में जागरूकता फैलाना है। इस दिन का आयोजन अंतर्राष्ट्रीय मानवतावादी और नैतिक संघ international humanistic and ethical union IHEU द्वारा 1980 से किया जा रहा है। अंतर्राष्ट्रीय मानवतावादी और नैतिक संघ के जो अध्यक्ष हैं वो है एंड्रयू कॉप्सन। इसकी स्थापना 1952 में हुई और इसका मुख्यालय यूके के लंदन में है। अंतर्राष्ट्रीय मानवतावादी और नैतिक संघ का, ठीक है। तो ये हमारा टॉपिक भी कंप्लीट होता है। अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की ओर, जो कि है अरुणाचल प्रदेश की महिला डॉक्टर तडांग मीनू राज्य की पहली, अरुणाचल प्रदेश की पहली और भारत की दूसरी भारतीय महिला हैं, जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ यानी कि इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन की कोच समिति का सदस्य नियुक्त किया गया है। डॉक्टर तडांग मीनू को उन्हें मुक्केबाजी के क्षेत्र में उनके समृद्ध ज्ञान और अनुभव के लिए एआईबीए द्वारा नियुक्त किया गया है। डॉक्टर तडांग वर्तमान में राजीव गांधी विश्वविद्यालय में शारीरिक शिक्षा विभाग के अध्यक्ष हैं और दो साल के लिए भारतीय महिला आयोग के बॉक्सिंग फेडरेशन के अध्यक्ष हैं। एआईबीए की स्थापना 1946 में हुई थी। इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के लुसाने में है और इसके अध्यक्ष हैं डॉक्टर मोहम्मद मुस्त हसानी। तो ये हमारा टॉपिक भी कंप्लीट होता है कि डॉक्टर डॉक्टर तडांग और तडांग मीनू को अरुणाचल प्रदेश की महिला को राज्य की पहली और देश की दूसरी भारतीय महिला बनाया गया है, जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ की कोच समिति का सदस्य नियुक्त किया गया है। अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की ओर, जो कि है हर साल 21 जून को लोगों को हाइड्रोग्राफी और अन्य हर किसी के जीवन में इसकी आवश्यक भूमिका के बारे में जागरूक करने के लिए विश्व हाइड्रोग्राफी दिवस के रूप में हम मनाते हैं। इस दिन का जो मुख्य उद्देश्य है वो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आईएचओ के कार्यों की ओर लोगों का ध्यान आकर्षित करना। और 2021 के दिवस की थीम है 100 years of international cooperation in hydrography. इसे 2005 से में 2005 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने स्वीकार किया था और 2006 से मनाया जा रहा है। अंतर्राष्ट्रीय हाइड्रोग्राफिक संगठन को पहले अंतर्राष्ट्रीय हाइड्रोग्राफिक ब्यूरो कहते थे, जिसे 1921 में इसका नाम बदल दिया गया। अंतर्राष्ट्रीय हाइड्रोग्राफिक संगठन के महासचिव माथियास जानोस हैं, जोनोस हैं और उसका मुख्यालय मोनाको में है। तो ये हमारा टॉपिक कंप्लीट होता है अंतर्राष्ट्रीय हाइड्रोग्राफी दिवस के रूप में। हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो एयरटेल प्लस टाटा समूह से जुड़ा हुआ है, जिन्होंने 5G नेटवर्क समाधान तकनीक लागू करने के लिए एक रणनीतिक पार्टनरशिप की घोषणा की है, जो जनवरी 2022 से वाणिज्यिक विकास के लिए उपलब्ध रहेगा। एयरटेल के सी हैं सीईओ हैं गोपाल विट्ठल, इसका संस्था इसके संस्थापक हैं वो सुनील भारती मित्तल हैं और इसकी स्थापना 7 जुलाई उन्नीस सौ पचानवे को हुई थी। जबकि टाटा समूह के जो अध्यक्ष हैं वो है नटराजन चंद्रशेखरन और इसका मुख्यालय महाराष्ट्र के मुंबई में है। तो हमारा टॉपिक कंप्लीट होता है एयरटेल प्लस टाटा समूह की पार्टनरशिप के बारे में।
हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक आता है वो ब्रिटिश वकील करीम खान ने अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के नए मुख्य अभियोजन यानी कि चीफ प्रोसिक्यूटर के रूप में शपथ शपथ ग्रहण की है। करीम खान ब्रिटिश वकील ने। उन्होंने उन राष्ट्रों तक पहुंचने की प्रतिबद्धता जताई है जो अभी तक कोर्ट के सदस्य नहीं हैं। और कोर्ट के जो सदस्य हैं वो वन ट्वेंटी थ्री हैं और इसकी स्थापना एक जुलाई 2002 को हुई थी। इसका मुख्यालय नीदरलैंड के हेग में है। यहाँ पर जो मुख्य भाषाएं यूज़ की जाती हैं वो है अंग्रेजी और फ्रेंच। अब हम आगे बढ़े हमारे नेक्स्ट टॉपिक की ओर, जो कि है ओलंपिक खेलों में प्रतिस्पर्धा करने वाले पहले ट्रांसजेंडर एथलीट के रूप में पुष्टि पुष्टि होने के बाद न्यूजीलैंड के वेटलिफ्टर लॉरेड हर्बर्ट इतिहास और सुर्खियों इतिहास और सुर्खियों बटोरने के साथ साथ विवाद बनाने के लिए तैयार हैं। 43 वर्ष के लियोन लोरेन को ओलंपिक में चौथी सबसे उम्रदराज भारोत्तोलक ये होंगी, जो टोक्यो में महिलाओं के सुपर हैवीवेट 87 किलोग्राम प्लस वर्ग में एक मजबूत पदक के दावेदार हैं। हालांकि ट्रांसजेंडर समूहों द्वारा उनके शामिल होने का स्वागत किया गया है, लेकिन उन लोगों द्वारा भी सवाल उठाया जा रहा है जो यह मानते हैं कि वो 2012 में अपना जेंडर बदलने से पहले पुरुष थे, जिनकी ताकत और शक्ति का उन्हें ज़रूर लाभ मिलेगा। ये विवाद भी चल रहा है। हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है ओलंपिक डे के बारे में। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस, इंटरनेशनल ओलंपिक डे प्रतिवर्ष तेईस जून को आयोजित किया जाता है और यह दिवस ओलंपिक खेलों में अधिक से अधिक लोगों को भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए हर वर्ष आयोजित किया जाता है। और तीन स्तंभों के आधार पर यह आयोजित होता है, मूव, लर्न एंड डिस्कवर। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस 2021 का जो विषय है वो 23 जून को ओलंपिक वर्कआउट के साथ स्वस्थ रहें, स्वस्थ रहें, स्वस्थ रहें, मजबूत रहें, सक्रिय रहें। Stay healthy, stay strong, stay active with the hashtag Olympic workout on twenty third June. तो प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस ट्वेंटी थर्ड जून को हम मनाते हैं। अब हमारा अगला टॉपिक जो आता है वो आता है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के ही बारे में थोड़ा और जानते हैं। वो है कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति आईओसी ने तेईस जून उन्नीस सौ अठारह सौ चौरानवे को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के निर्माण के उपलक्ष्य में जनवरी 1948 में ओलंपिक दिवस मनाने की मंजूरी दी।
ओलंपिक खेलों का निर्माण ओलंपिया ग्रीस में आठवीं शताब्दी के पूर्व से चौथी शताब्दी ईस्वी तक आयोजित प्राचीन ओलंपिक खेलों से प्रेरित है। पहला ओलंपिक दिवस 1948 में मनाया गया था। और अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का जो मुख्यालय है वो स्विट्जरलैंड के लोसने में है और इसके अध्यक्ष थॉमस बाच हैं। इसका जो स्थापना हुई थी वो फ्रांस के पेरिस में तेईस जून अठारह सौ चौरानवे को हुई थी। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की ओर चुकी हैं। फ्लाइंग ऑफिसर माविया सुंदन भारतीय वायुसेना आईएएफ में फाइटर पायलट के रूप में शामिल होने वाली जम्मू कश्मीर की पहली महिला बन गई है। माविया सुदन वो वायुसेना में शामिल होने वाली बारहवीं महिला फाइटर हैं, फाइटर पायलट हैं। 24 वर्षीय माविया जम्मू संभाग के राजौरी जिले में नियंत्रण रेखा यानी कि लाइन ऑफ कंट्रोल के पास लंबेरी गांव की रहने वाली है माविया सुदन। माविया को 19 जून 2021 को संयुक्त स्नातक परेड समूह के दौरान हैदराबाद में एयरफोर्स एकेडमी में एक लड़ाकू पायलट के रूप में नियुक्त किया गया था। अब वह लड़ाकू पायलट के रूप में पूरी तरीके से परिचालन करने के लिए एक साल से अधिक समय तक कठोर लड़ाकू प्रशिक्षण से गुजरेगी। ठीक है, तो अब इन्हें एक साल का प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा माविया सुदन को। तो ये है माविया सुदन। अब हम आगे बढ़ते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक है जो कि अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस के रूप में तेईस जून को हम प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय विडो डे मनाते हैं। यह दिन व्यापक रूप से विधवाओं की आवाज़ और अनुभवों को ध्यान आकर्षित करने और उनके पास मौजूद अद्वितीय समर्थन को प्रेरित करने के लिए मनाते हैं। लुम्बा फाउंडेशन ने 2005 में अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस की शुरुआत की थी। तेईस जून 2010 को इसे संयुक्त राष्ट्र महासभा ने आधिकारिक तौर पर मान्यता भी दे दी थी। तो हम प्रतिवर्ष तेईस जून को अंतर्राष्ट्रीय विडो डे मनाते हैं। हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है जमैका की धावक Shelly Ann Fraser Pryce सौ मीटर विश्व रिकॉर्ड धारक फ्लोरेस ग्रिफिथ जॉयनर के बाद अब तक की सबसे तेज महिला बन गई हैं। यानी कि सौ मीटर की जो दौड़ होती है उनमें सेकंड स्थान पर जो अब आ गई हैं वो आ गई हैं Shelly Ann Fraser Pryce Pryce और फर्स्ट नंबर पर ही वो है ग्री फ्लोरेस ग्रिफिथ जॉयनर।
अब तक की दूसरे सबसे तेज महिला बनी है और उन्होंने क्रिस्टन में एक मीटर एक मिनट में 10.63 सेकंड का समय लिया। अमेरिकन जाइनर का अभी भी महिलाओं का 100 मीटर विश्व रिकॉर्ड 10.49 सेकंड का है, जो 1988 में इंडियानो इंडिया इंडियानापोलिस में बनाया गया था। साथ ही 1988 में 10.61 और 10.62 के साथ तीन सबसे तेज रिकॉर्ड भी उन्होंने बनाए थे। तो ये हमारा टॉपिक कंप्लीट होता है। अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की ओर, जो कि है केरल के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री के के शैलजा। ये हैं के के शैलजा को 2021 के लिए Central European University E C U E C E U open society पुरस्कार से सम्मानित किया गया है शैलजा को। यह पुरस्कार उनके दृढ़ नेतृत्व और समुदाय आधारित सार्वजनिक स्वास्थ्य कार्य महामारी के दौरान जीवन बचाने की मान्यता में प्रदान किया गया है। सीईयू की जो स्थापना 1991 में हंगरी में जन्मे राजनीतिक कार्यकर्ता और अरबपति परोपकारी जॉर्ज सारोस जॉर्ज सोरोस की एक अनूठी संस्था के उनके दृष्टिकोण के आधार पर की गई थी। ठीक है, ये हमारा टॉपिक कंप्लीट होता है। हम आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की ओर, जो कि है डॉक्टर प्रतिमा मूर्ति, अध्यक्ष मनोचिकित्सा विभाग, राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य और तंत्रिका विज्ञान संस्थान, बेंगलुरु को पाँच साल की अवधि के लिए संस्थान का निदेशक नियुक्त किया गया है। वह मार्च 2026 में सेवानिवृत्त होगी। उन्हें विश्व तंबाकू निषेध दिवस 2021 पर WHO के क्षेत्रीय निदेशक के विशेष मान्यता पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है डॉक्टर प्रतिमा मूर्ति को। अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की ओर, जो कि है रंगमंच व्यक्तित्व अरविंद कौर ने अरविंद कौर ने काजल सूरी द्वारा लिखी पुस्तक हब्बा खातून का विमोचन किया है। हब्बा खातून पुस्तक संजना प्रकाशन द्वारा प्रकाशित की गई थी। हब्बा खातून, जिसे द नाइटेंगल ऑफ कश्मीर की मानद उपाधि से भी जाना जाता है, एक कश्मीरी कवि और तपस्वी थे। वह कश्मीर के अंतिम सम्राट यूसुफ शाह चक्ती की पत्नी थी, हब्बा खातून। अब हम आगे बढ़े हमारे नेक्स्ट टॉपिक की ओर, जो कि आता है बेंगलुरु के बारे में। Growth engine of innovation, how Asia Pacific technology hub are reshaping regional real estate शीर्षक वाली कॉर्नियल की एक रिपोर्ट में एपेक क्षेत्र में शीर्ष पाँच प्रौद्योगिकी के रूप में बेंगलोर उभरा है, जबकि हैदराबाद को शीर्ष दस की सूची में स्थान दिया गया है। रिपोर्ट प्रमुख एपेक शहरों के भीतर सबसे आकर्षित प्रौद्योगिकी सब मार्केट को रैंक करती है, जिसमें बेंगलुरु टॉप फाइव में और हैदराबाद टॉप टेन में आया है।
Beijing, Shanghai, Bengaluru, Shenzhen, Singapore वर्तमान में एपेक के शीर्ष पाँच प्रौद्योगिकी केंद्रों के रूप में रैंक किए गए हैं। वे अधिभोगियों के लिए बुनियादी ढांचे और प्रतिभा का एक सम्मोहक संतुलन प्रदान करते हैं, मालिकों के लिए भविष्य के विकास और निवेश के अवसर प्रदान करते हैं। अच्छी तरीके से तैनात अन्य शहर प्रौद्योगिकी के विशिष्ट क्षेत्रों में ताकत विकसित कर रहे हैं। उदाहरण के लिए फिनटेक में सियोल, हांगकांग, जबकि हैदराबाद और सिडनी जैसे नए केंद्र उभर रहे हैं। ठीक है, तो टॉप फाइव में बेंगलुरु और टॉप टेन में हैदराबाद आए हैं। हमारा आज का लास्ट टॉपिक आता है, वो आता है मिडफील्डर मनप्रीत सिंह को 16 सदस्यीय ओलंपिक बाउंड भारतीय पुरुष हॉकी टीम का कप्तान बनाया गया है। ये है मनप्रीत सिंह और इसके उप कप्तान बने हैं वीरेंद्र लाकड़ा और हरमनप्रीत सिंह। यह मनप्रीत का तीसरा ओलंपिक होगा और मनप्रीत की कप्तानी में भारतीय टीम ने 2017 में एशिया कप, 2018 में एशियन चैंपियंस ट्रॉफी और 19 में एफआईएच सीरीज फाइनल जीता। मनप्रीत की अगुवाई वाली टीम ने भुवनेश्वर में एफआईएच पुरुष विश्व कप 2018 के क्वार्टर फाइनल में भी जगह बनाई थी। ठीक है, अब हम आगे बढ़े हमारे आखिरी स्लाइड की ओर, तो वो है रानी ला रामपाल के बारे में। रानी रामपाल को 16 सदस्यीय ओलंपिक बाउंड भारतीय हॉकी टीम का कप्तान बनाया है। हॉकी टीम, महिला हॉकी टीम, हॉकी इंडिया द्वारा घोषित की गई रानी घोषणा की गई कि रानी न केवल अपने ऑन फील्ड कारनामों के लिए बल्कि टीम में युवाओं का मार्गदर्शन करने के लिए उनकी सह क्षमता से भी स्पष्ट पसंद है। रानी की कप्तानी में भारतीय टीम ने पिछले चार वर्षों में कई महत्वपूर्ण परिणाम हासिल किए हैं, जिनमें 2017 में एशिया कप जीतना, एशियाई खेल 2018 में रजत जीतना, एशियन चैंपियंस ट्रॉफी 2018 में रजत और साथ ही 2019 में एफआईएच सीरीज के फाइनल जीतना। रानी की अगुवाई वाली टीम ने पहली बार लंदन एफआईएच विश्व कप 2018 की क्वार्टर फाइनल में भी जगह बनाई थी। ठीक है, तो रानी रामपाल को महिला टीम का और मनप्रीत सिंह को पुरुष हॉकी टीम का कप्तान बनाया गया है ओलंपिक 2021 के लिए। तो यह हमारे 23 और 24 जून के most important current affair complete होते हैं। धन्यवाद, शुक्रिया।